Cholera यानी कि हैजा एक बैक्टीरियल डिजीज है जिसका सही वक्त पर इलाज ना मिलने पर डेथ भी हो सकती है। चलिए जानते हैं इसके बारे में कि Cholera है क्या, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और इसकी हिस्ट्री क्या है और इससे बचने के लिए हमें क्या-क्या स्टेप्स लेने चाहिए। लास्ट में हम इसका ट्रीटमेंट समझेंगे। Cholera एक एक्यूट डायरियल इन्फेक्शन है जो बैक्टीरिया विब्रियो Cholerae के द्वारा दूषित किए हुए खाना खाने और पानी पीने से होती है। Cholera हमेशा से ही पब्लिक हेल्थ के लिए एक ग्लोबल थ्रेट रहा है जो लैक ऑफ सोशल डेवलपमेंट को दिखाता है। Cholera से इन्फेक्टेड होने के बाद सिम्टम्स शो होने में 12 घंटे से 5 दिन का वक्त लग सकता है, जिसमें हमारा स्टूल यानी कि सॉलिड वेस्ट बिल्कुल वाटरी हो जाता है, जिसे हम आम भाषा में कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा ही सीवियर लूज मोशन। कई लोगों में बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड होने के बाद भी सिम्टम्स डेवलपमेंट नहीं होता, लेकिन Cholera फैलाने वाला यह बैक्टीरिया उनके स्टूल यानी कि वेस्ट में 1 से 10 दिन तक प्रेजेंट रहता है। सिर्फ 10% लोगों में Cholera के सीवियर सिम्टम्स शो होते हैं, जैसे कि एक्यूट वाटरी डायरिया और सीवियर dehydration यानी कि पानी की कमी, जिसका अगर इलाज ना किया जाए तो डेथ भी हो सकती है। अब समझते हैं हिस्ट्री ऑफ Cholera को। Cholera उन गिनी चुनी बीमारियों में से एक है जो पिछले 200 सालों से खुद को 7 बार पैंडेमिक यानी कि महामारी के रूप में इतिहास के पन्नों में दर्ज कर चुका है। Cholera से हो चुकी पहली महामारी इंडिया के बंगाल से 1817 में शुरू हुई, जिसने धीरे-धीरे चाइना, इंडोनेशिया को भी अपने चपेट में ले लिया और लाखों लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। Cholera का सातवां पैंडेमिक जो 1961 को इंडोनेशिया से शुरू हुआ और बांग्लादेश, रशिया, साउथ अमेरिका में फैल गया, जो अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है। WHO ने तो 2030 तक Cholera से होने वाली मौतों को 90% कम करने का टारगेट बनाया है। Cholera से खुद को बचाने यानी कि प्रिवेंट करने के उपाय के बारे में अब हम जानते हैं। हमेशा साफ पानी ही पिए, अपने हाथों को बार-बार साबुन और पानी से अच्छे से धोएं, खुले में शौच बिल्कुल ना करें, टॉयलेट्स का इस्तेमाल करें, सब्जियों को अच्छे से पकाकर ही खाएं, खाने और पीने के पानी को हमेशा ढककर ही रखें, हमेशा भोजन पकाने की जगह और टॉयलेट्स को बिल्कुल साफ रखें ताकि आप सिर्फ Cholera से ही नहीं बल्कि ऐसी और बीमारियों से भी बचकर रह सकें। अब समझते हैं Cholera के ट्रीटमेंट के बारे में। Cholera का ट्रीटमेंट करने के 3 तरीके होते हैं। सबसे पहला रिहाइड्रेशन थेरेपी, जिसमें इन्फेक्टेड पेशेंट को ORS देकर उसके लॉस्ट फ्लूइड को रिस्टोर किया जाता है। दूसरा एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट, जिसमें एंटीबायोटिक्स देकर पेशेंट की फ्लूइड्स की जरूरत को कम किया जाता है। एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट केवल सीवियर केसेस में ही दिया जाता है। तीसरा जिंक ट्रीटमेंट, जिसमें जिंक की टैबलेट्स दी जाती हैं, जिससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग बनती है। इस ट्रीटमेंट ने लाखों बच्चों की जानें बचाई हैं। ऐसी और Informative Videos देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, Share, Subscribe करिए।